देखिए गाइस, आजकल बारह महीने गोभी चलने लगी है तो खाने का इतना क्रेज भी नहीं रहा और वो टेस्ट भी नहीं रहा गोभी में, जो पहले आता था। बच्चे तो बिल्कुल ही खाना पसंद नहीं करते तो मैंने सोचा कि थोड़ा अलग तरीके से गोभी बनाई जाए और आप लोगों को साझा की जाए। तो चलिए मैं लोहे की कढ़ाई में आज गोभी बनाकर दिखाती हूँ अलग तरीके से थोड़ा सा। ये मैंने तेल लिया है थोड़ा सा और इसी में घी लिया है। अब गर्म होने पर जीरा छोड़ देना है, मिर्च डालनी है दो। अगर हम ये सूखी मिर्च डालकर तड़का लगाते हैं तो एक अलग ही तरह का टेस्ट आता है इसमें। मैंने चार टमाटरों की प्योरी बनाकर डाली है, क्योंकि अगर प्योरी नहीं बनाएँगे तो गोभी के पीस अलग अलग हो जाएँगे और वो मुझे बिल्कुल ही अच्छे नहीं लगते, इसलिए मैंने प्योरी बनाकर डाल रही हूँ जो टमाटरों की। इसी तरह से शादी ब्याह में भी बनाते हैं प्योरी डालकर ही। अब देखिए हमें प्योरी इतनी भूननी है जिससे हमारा जो ये टमाटरों का पानी निकलता है, ये ये बिल्कुल सूख जाना चाहिए और इसके प्योरी के ऊपर ऑयल आ जाना चाहिए। देखिए उबल रही है तो इसके ऊपर ऑयल ऑयल आ गया है। अब डाल देनी है हमें हल्दी। हल्दी के साथ ही डाल देनी फिर ये मिर्च। मिर्च रेड कलर की होनी चाहिए। अगर रेड कलर की नहीं है तो थोड़ी सी कश्मीरी मिर्च भी डाल सकते हैं, लेकिन ऑलरेडी मेरी बहुत लाल मिर्च है। तो देखिए थोड़ा सा मैंने ये पालक भी डाला है, इससे कलर भी अच्छा आता है और टेस्ट भी बढ़ता है। अब डाल देना है अदरक, क्योंकि अदरक और गरम मसाले के बिना गोभी बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। अब नमक भी डाल देना साथ साथ। प्योरी में ही हमें मिर्च मसाले सारे डाल देने हैं पहले ही, ताकि जो ग्रेवी है हमारी अच्छी बन के रेडी हो जाए। अब देखिए बनती बनते इतनी सुंदर खुशबू आ रही है इसमें। अब प्योरी बन गई है तो डाल देना हमें एक चम्मच मैंने गरम मसाला डाला है और एक चम्मच डाला है मैंने ये धनिया कूटा हुआ। गरम मसाले से तो गोभी में टेस्ट ही अलग आता है। अब देखिए ग्रेवी बिल्कुल बनकर रेडी हो गई है जो टमाटर की प्योरी की थी। तो डाल देनी है हाफ़ बॉयल मैंने गोभी करके रखी है ताकि जल्दी बन जाए, इसमें पानी ना डालना पड़े मुझे, क्योंकि मुझे सूखी सब्ज़ी बनानी है। अब इसको अच्छे से मिक्स करना है ताकि जो हमारे ये गोभी के पीस है सब मिक्स हो जाने चाहिए। बन के रेडी हो गई है तो सर्विंग बाउल में कर ली है। चलिए गोभी हमारी रेडी हो गई है तो बनाने हैं अब हमें फ्राइड राइस। अभी मैंने घी लिया है, घी में जीरा डाला है और दो टमाटर बारीक बारीक करके डाले हैं। एक डाली है मैंने शिमला मिर्च काट के जो बहुत बारीक बारीक करके, क्योंकि और वैसे इसमें कोई भी सब्ज़ी डाल सकते हैं, लेकिन मेरे पास ये दो ही सब्ज़ी थी तो मैंने ये डाल दी। और थोड़ा सा मैंने ये पालक भी काट के डालना है। अब देखिए वैसे धनिया नहीं है तो पालक से ही काम चलाना है। इससे कलर भी बहुत अच्छा आ जाता है फ्राइड राइस का और टेस्ट तो बढ़ता ही बढ़ता है खैर। अब इसका पानी भून लेना, क्योंकि पालक में पानी निकलता है तो सारा इसको जला देना है। अब फ्राइड राइस मसाला डाल देना है इसमें। अब देखिए इसकी ग्रेवी बन के रेडी हो गई है तो डाल देना है ये चावल।
अब चावलों को हम अच्छे से चलाएँगे ताकि हमारे चावल भी कहीं भी ये वाइट ना रहें, सूखे सूखे नहीं तो फीके लगेंगे। देखिए अच्छे से चला कर रेडी हो गए हैं। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, खाने में भी टेस्ट लगेंगे ऐसा लग रहा है। तो चलिए सर्विंग बाउल में कर देते हैं। दोनों चीज़ हमारी रेडी हो गई है बनके। फ्राइड राइस भी रेडी हो गए हैं और सब्ज़ी भी रेडी होगी। तो चलिए प्लेट लेते हैं अपने और डिनर की प्लेट रेडी करते हैं। घी लगी हुई रोटियाँ रखते हैं, अपनी सब्ज़ी भी रखते हैं। देखिए देखने सर्व करते ही बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अब फ्राइड राइस भी रखते हैं। तो चलिए डिनर प्लेट हमारी रेडी हो गई है। अगर आपको ये तरीका पसंद आता है गोभी बनाने का तो चलिए आप लाइक करिए, शेयर कीजिए और कमेंट में बताइए।